हाय एवरीवन, मैं सतीश कुमार और स्वागत है फिर से अपने यूट्यूब चैनल Aaj Ka Demo में। आज हम आपके लिए डेमो करने वाले हैं ब्लू स्टार के एक और डेढ़ ton three star inverter AC की, जो आता है Convertible 5 in 1 की टेक्नोलॉजी के साथ, जिसका model नंबर है ic318ONU। अगर ये आपको एसी पसंद आता है तो इसका परचेज लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इस एसी को परचेज कर सकते हैं। प्राइस के अंदर कोई भी इंक्रीमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा ऑनलाइन, और मेरे नीचे दिए गए परचेज लिंक के अंदर आपको सेम प्राइस मिलेगा, बट इससे हमारे चैनल की थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है। तो जल्दी से करते हैं बॉक्स को ओपन, दिखाते हैं आपको एसी के अंदर क्या-क्या नया दिया गया है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो ये है इसका इंडोर बॉक्स, और जहाँ पे आपको इसकी सारी डिटेलिंग मिल जाती है। सबसे पहले मैं model नंबर बताता हूँ आपको, ic318ONU, और मैन्युफैक्चरिंग जो इसकी है वो है चार दो हज़ार चौबीस, जो कि बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है। ग्रॉस वेट है इसका तेरह पॉइंट वन के जी का, और ये बिल्कुल लेटेस्ट 2024 का नया मॉडल है। और अभी लुक्स दिखाते हैं आपको इसकी। तो ये है देखिए इसकी फर्स्ट लुक, बिल्कुल नया मॉडल है, जहाँ पे आपको सामने की तरफ बॉडी तो इसकी जाहिर सी बात है ये प्लास्टिक के अंदर ही आती है, ग्लोसी फिनिश के साथ आता है, मैट नहीं आता। और यहाँ पे आपको इतनी बड़ी एक सिल्वर कलर की यहाँ पे बैज भी मिल जाती है, जिससे ये, अ, इस एसी की जो अट्रैक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। मेरे हिसाब से ये जो एसी है काफ़ी परफेक्ट है, हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉयल के साथ आने वाला है। Convertible 5 in 1 की टेक्नोलॉजी भी आपको इस एसी के अंदर मिल जाती है, जिसका मतलब है कि आप इस एसी को पांच अलग-अलग तरीके से कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि इसके अंदर आपको स-, अ, फोर्टी परसेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे ये एसी अपनी लगभग आधे टन से भी कम कैपेसिटी पे काम करता है। उसके बाद सिक्सटी परसेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे ये एसी लगभग लगभग पौने टन के बराबर काम करता है। उसके बाद एटी परसेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे ये एसी सवा टन के आसपास काम करता है। हंड्रेड परसेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे ये एसी डेढ़ टन का तो है ही। और उसके बाद हाई कूलिंग यानी कि लगभग एक सौ दस परसेंट का ऑप्शन भी इसके अंदर मिल जाता है, जहाँ पे आपको इस एसी के अंदर वन पॉइंट सिक्स टन की कूलिंग कैपेसिटी मिल जाती है। ये AC three star energy efficiency rating के साथ आता है, जहाँ पे आपको जो इसकी I S E E R rating है वो मिलने वाली है थ्री पॉइंट एट वन, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी है। और उसके बाद इसकी जो कूलिंग कैपेसिटी है वो आपको मिल जाती है पाँच हज़ार पचास वोट की हंड्रेड परसेंट की कैपेसिटी के ऊपर, और फिफ्टी परसेंट पे ये आपको मिलती है पच्चीस सौ पच्चीस वोट की। इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की बात करें तो वो आपको मिल जाती है एक हज़ार छब्बीस यूनिट पर ईयर। एक साल के अंदर लगभग ये एक हज़ार छब्बीस यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। मान के चलो कि पर आवर ज़ीरो पॉइंट सिक्स यूनिट के आसपास इसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है।
उसके बाद इस एसी के अंदर जो आपको रेफ्रिजरेंट मिलता है यानी कि गैस मिलती है वो आर बत्तीस मिलने वाली है, आर थर्टी टू गैस मिल जाती है आपको इस एसी के अंदर, जो कि टोटली ग्लोबल वार्मिंग सबसे कम करती है और एनवायरनमेंट को भी बहुत ही कम ख़राब करती है। कूलिंग कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी रहती है और इसकी जो फिल होती है एसी के अंदर वो भी जो वेट रहता है गैस का वो भी काफ़ी कम रहता है। ब्लू फिन्स के साथ आता है ये एसी, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो इसकी कॉपर कॉइल्स मिलती है वो टोटली ब्लू फिन्स वाली है, जहाँ पे आपको ऊपर की तरफ ये फिल्टर्स भी मिल जाते हैं जो कि टोटली पूरी डस्ट को क्लीन कर देते हैं। आपको बिल्कुल क्लीन एयर मिलती है। P M two point five size का ये फिल्टर्स आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर एंटी डस्ट और एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी आपको अंदर ही मिल जाते हैं, कार्बन फिल्टर वगैरह, जिसकी वजह से जो एयर मिलती है इसके थ्रू वो काफ़ी क्लीन मिलती है। इसी के साथ अगर हम इसके आउटडोर यूनिट की बात करें तो वो भी आपका हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉइल्स के साथ आता है। इसके ऊपर भी आपको ब्लू फिन्स की कोटिंग मिलेगी जो, जो कि टोटली एंटी करोजन रहती है, उसके अंदर भी रस्ट वगैरह नहीं लगेगा। डिसेंट से साइज़ का इसका आउटडोर यूनिट आपको मिल जाता है, ठीक ठाक वेट वाला। और उसके बाद इसकी अगर हम रिमोट वगैरह एक्सेसरीज की बात करें तो कुछ इस तरह का आपको इसके अंदर रिमोट किट वगैरह मिल जाती है। यह है इसका रिमोट, अभी मैं इसको चला के भी दिखाऊंगा आपको। सेल वगैरह आपको इसके अंदर मिलते हैं। उसके बाद इसके अंदर 10 फुट का लगभग आपको कॉपर का पाइप भी इसके साथ ही मिलने वाला है। तो ये सारी एक्सेसरीज भी आपको इस एसी के साथ मिल जाते हैं। तो अभी रिमोट को करते हैं ओपन और दिखाते हैं इसके अंदर और क्या है नया है। तो ये है आपका रिमोट जो इस एसी के साथ आपको मिलने वाला है, जहाँ पे आपको एक अच्छी खासी अच्छे साइज़ की स्क्रीन मिल जाती है और बहुत सारे बटन्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं। बैक साइड से कुछ ऐसा ये रिमोट देखने में मिलता है आपको। इस रिमोट के अंदर आपको ये वाले नॉर्मल पेंसिल सेल डाल सकते हो, इसके अंदर बैटरीज डल जाती है जो कि इस एसी के साथ में ही मिलती है। ये भी काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद जब आप इस एसी को ऑन करते हैं तो ये वाला बटन आपने प्रेस करना है ऑन एंड ऑफ का। लाइट आपको इस एसी के रिमोट के अंदर मिलने वाली है स्क्रीन के अंदर। उसके बाद आपको प्रीसेट टेम्परेचर पे ये रिमोट आपको मिलने वाला है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 डिग्री के ऊपर ये प्रीसेट है। बाकी इस प्लस और माइनस के बटन से आप इसके जो टेम्परेचर है उसको चेंज कर सकते हैं। जो सबसे बेस्ट स्टैंडर्ड टेम्परेचर है वो 24 डिग्री ही है। मिनिमम ये सिक्सटीन डिग्री तक जाता है और मैक्सिमम ये आपका मेरे ख्याल से 30 डिग्री तक जाएगा। एक सेकेंड, मैक्सिमम ये आपका 30 डिग्री तक जाता है, इससे ऊपर नहीं जाएगा। उसके बाद फ़ैन स्पीड की बात करें तो यहाँ पे आपको फ़ैन स्पीड मिल जाती है, एक तो ऑटो, उसके बाद एक नंबर, उसके बाद दो नंबर, उसके बाद तीन नंबर, यानी कि टोटल आपको चार फ़ैन स्पीड आपको इस एसी के अंदर मिलने वाली है। modes की बात करें तो यहाँ पे आपको इस बटन से आप इसके modes को चेंज कर सकते हो। मोड जो इस एसी के अंदर आपको मिलने वाले हैं, सबसे पहले है इसका ऑटोमेटिक मोड, जहाँ पे ये एसी ऑटोमेटिक अपने आप सारा कुछ सेट करके रखता है आपके रूम कंडीशन के हिसाब से। कूलिंग को भी चेंज करता रहता है और फ़ैन स्पीड को भी चेंज करता रहता है। नेक्स्ट है इसके अंदर कूलिंग मोड, जहाँ पे आप इसको मैनुअली पूरा कंट्रोल कर सकते हैं और ये एसी कूलिंग ही करेगा।
नेक्स्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है ड्राई मोड, जहाँ पे जब बारिश के दिन होते हैं तब ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करने के लिए, निकालने के लिए रूम से चिपचिपाहट को, तब आपने इस मोड को यूज़ करना है। नेक्स्ट लास्ट इसके अंदर मिलता है आपको फ़ैन मोड। अगर आपको कंप्रेशर नहीं चलाना है, कूलिंग नहीं करनी है, जस्ट इंडोर का फ़ैन चलाना है, ब्लोअर चलाना है, तो ये मोड आप यूज़ कर सकते हैं। तो कूलिंग पे ही आपको इसमें रखना है, तो ये सारी सेटिंग्स मिल जाती है। उसके बाद फाइव इन वन के लिए ये वाला बटन आपको मिल जाता है, जहाँ से आप इसकी कूलिंग कैपेसिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको मिलती है इसकी फोर्टी परसेंट, चालीस परसेंट के ऊपर ये काम करने वाला है, कूलिंग कैपेसिटी फोर्टी परसेंट रह जाएगी। उसके बाद है इसके अंदर आपको मिलता है सिक्सटी, सिक्सटी, उसके बाद एटी और हंड्रेड परसेंट। तो ये सारे के सारे आपको इसके अंदर Convertible चार modes यहाँ पे मिल जाते हैं और पांचवा मोड आपको ये वाला जो टर्बो मिलता है, यहाँ पे अगर आप जो बात हो तो हाईएस्ट कूलिंग लगभग 110 परसेंट के करीब आपको इसकी कूलिंग कैपेसिटी मिल जाती है। तो यहाँ पे आपका टाइमर मिल जाता है, टाइमर को आप ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ से आप इसकी जो ये घड़ी है, क्लॉक है, उसको आप यहाँ से सेट कर सकते हो। यहाँ पे से आप इसकी स्विंग को सेट कर सकते हो, ये वाला स्विंग ऑन एंड ऑफ, और यहाँ से ये सारे दोनों स्विंग के ऑप्शन है। उसके बाद एनर्जी सेविंग के लिए यहाँ पे स्पेशल बटन दिया गया है, यहाँ से आप इसका बटन प्रेस करके इसको एनर्जी सेविंग मोड पे भी यूज़ कर सकते हो। स्लिप और ये लाइट, ये सारे ऑप्शन आपको इसके अंदर, यहाँ से आप इंडोर के ऊपर जो लाइट आती है यहाँ पे सामने की तरफ, उसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। स्लीप प्रोफाइल आप अपनी सेट कर सकते हो ताकि आपको रात को ठंड ना लगे, अपने आप एसी अपना हर घंटे के बाद दो डिग्री टेम्परेचर बढ़ाता रहे, तो आप इस एसी के अंदर स्लीप मोड को भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप इस एसी के इस रिमोट को कंट्रोल कर सकते हो। तो ये थे सारे के सारे कंप्लीट फीचर्स ब्लू स्टार के इस डेढ़ ton three star inverter AC की। मॉडल नंबर दोबारा आपको बताता हूँ, आई सी तीन सौ अठारह ओ एन यू दो हज़ार चौबीस का बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, जिसके अंदर मिलती है आपको Convertible 5 in 1 की टेक्नोलॉजी। तो इसी के साथ आज के हमारे वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ये air conditioner पसंद आया तो इसका परचेज लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाके आप इस एसी को परचेज कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे ऐसे किसी नए प्रोडक्ट के नए Demo के साथ। तब तक नेक्स्ट टाइम के लिए ओके, टाटा, बाय बाय।